नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं, काफ़ी बड़ी खबर निकल के आ रही है ओएनजीसी ऑयल इंडिया के शेयर में आग लग सकती है। आग लगने से मतलब क्या है? आग लगने से मतलब यह है कि काफ़ी बड़ी, काफ़ी तेज़ी जो है आपको इन दोनों स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकती है। जिस तरीके से अभी तक आपने देखा कि नीचे के लेवल से अच्छा खासा जो है मोमेंटम हमें दोनों स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। रिटर्न्स के मामलों में बात करें तो अच्छे खासे रिटर्न्स आपने अब तक जो है दोनों स्टॉक्स से प्राप्त कर लिए हैं। तो लॉन्ग टर्म में ये दोनों स्टॉक्स जो है आपको आसमान छूते हुए नजर आ सकते हैं। फिलहाल में गवर्नमेंट की तरफ से एक प्लान आ रहा है और उस प्लान के बाद में किस तरीके का रिएक्शन हमें दोनों स्टॉक्स के अंदर देखने को मिलेगा, तो इस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि जिस तरीके से लगातार अगर बात करें, बहुत सारे जो उद्योग हैं उनके अंदर इस समय कोयले का प्रयोग जो है अत्यधिक मात्रा में किया जाता है। तो कोयले के प्रयोग को कम से कम करके, तो कोयले का प्रयोग अगर कम होगा तो उसके लिए हमें क्या होगा, दूसरे जो हमारे माध्यम हैं उनको आगे लाना पड़ेगा। जिस तरीके से गैस से रिलेटेड हो गया, इलेक्ट्रिक हो गया, तो इस तरीके के माध्यम को जब हम आगे लाएंगे तो उससे क्या होगा, कोयले का प्रयोग ऑटोमेटिक ही कम हो जाएगा। तो सरकार भी यही चाहती है। और सरकार क्या काम करने वाली है कि जितने भी हमारे जितने सारे उद्योग हैं उनके अंदर जो है गैस को जो है प्लांटेशन करने वाली है, गैस के माध्यम से जो है वो उद्योग चलने वाले हैं। तो उससे क्या होगा, उससे कोयले की खपत कम होगी, प्रदूषण का स्तर जो है कम से कम होगा। तो इस चीज़ पे फिलहाल में क्या है कि गवर्नमेंट लगातार प्रयास कर रही है। तो दोनों कंपनियों को सरासर फ़ायदा होने वाला है। तो इसके लिए जो है दोनों कंपनियों के बीच में फ़िलहाल में एक वार्ता चल रही है। लगातार क्या है कि जिस तरीके से हमने दोनों कंपनियों के बिजनेस के अंदर लॉन्ग टर्म में उछाल आता हुआ देखा है, तो अब अच्छा खासा मोमेंटम दोनों कंपनी के अंदर आपको देखने को मिल सकता है। तो अभी फ़िलहाल में यही न्यूज़ निकल के आई है कि जो उद्योग पहले कोयले से चल रहे थे अब जो है गैस से चलाए जा सकते हैं, उन्हें गैस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। इससे क्या होगा कि गैस की खपत को बढ़ावा मिलने से ओएनजीसी और ऑयल इंडिया जैसी कंपनियों को सरकार से बड़े-बड़े ऑर्डर मिलने की उम्मीद फिलहाल में लगाई जा रही है। देश की राजधानी दिल्ली के अंदर फिलहाल में क्या है कि कमेटी का गठन किया गया और कमेटी का गठन करने के बाद में ऐसे उद्योगों की पहचान की जा रही है जो फिलहाल में प्रदूषण का स्तर बढ़ाने में ज़्यादा कारगर हैं। तो फिलहाल में उनके खिलाफ में कार्रवाई भी की जा रही है और साथ के साथ में जो है नई नई जो है जो फिलहाल में इम्प्लीमेंटेशन करने वाली योजना है उसको आगे बढ़ावा दिया जा रहा है। तो फिलहाल में 50 से ज़्यादा ऐसे औद्योगिक क्षेत्र हैं जिनकी जो है पहचान हो चुकी है। तो इसके माध्यम से जो है इंद्रप्रस्थ गैस लिमिटेड को काफ़ी बढ़ावा मिलने वाला है, गेल को जो है काफ़ी फ़ायदा मिलने वाला है क्योंकि गैस पाइपलाइन बिछाती है। तो काफ़ी बड़ी जो है फिलहाल में ये न्यूज़ निकल के आ रही है। तो अब टाइमलाइन भी इन्होंने डिक्लेयर कर दी है कि 31 जनवरी 2021 तक पीएनजी ईंधन को इस्तेमाल करना अनिवार्य हो जाएगा या फिर वहाँ से शुरू हो जाएगा। तो काफ़ी बड़ी खबर निकल के आई है जिस तरीके से अब दोनों कंपनियों के अंदर हम लोगों को अब लॉन्ग टर्म के अंदर जो है उछाल मिलने की उम्मीद लगाई जा रही है। ओएनजीसी के शेयर में आपने काफ़ी तगड़ा मोमेंटम देखा, जिस तरीके से लगातार नीचे के लेवल से रिकवरी देखने को मिल रही है। तो फिलहाल में अगर बात करें इंट्राडे ट्रेडिंग सेशन की तो लगभग 4% से ज़्यादा की तेज़ी आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। एक महीने की बात करें तब भी स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को मजबूती देखने को मिल रही है।
बराबर। अगर ये स्टॉक्स नीचे भी आपको गिरता हुआ दिखाई दिया तो रिकवरी हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रही है। छः महीने की बात करें अगर नीचे से तो लगभग चौंसठ रुपये के आसपास आपको ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया था, तो लगभग पचास परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स आपने स्टॉक्स के अंदर देख लिए होंगे। तो अच्छा खासा प्रॉस्पेक्टस अब निकल के आ सकता है। फ्यूचर प्रॉस्पेक्टस जिस तरीके से लगातार हम देख रहे थे कि स्टॉक्स के अंदर हम लोगों को कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिल रही थी, तो इस गिरावट पे फिलहाल में विराम लगता हुआ नजर आ सकता है। लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक जिन लेवल्स के आसपास से इनके अंदर जो है हम लोगों को गिरावट देखने को मिली थी लगभग एक सौ चालीस रुपये के आसपास से, तो वापस से जो है स्टॉक सौ रुपये का लेवल पार करने के बाद में अच्छी खासी मजबूती हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल सकती है। चलिए दोस्तों बात करते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। तो मार्केट कैप काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल रहा है, लगभग एक लाख इक्कीस हज़ार नौ सौ पैंसठ करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। इक्यावन रुपये के आसपास आपको ये स्टॉक जाता हुआ दिखाई दिया था। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो डिविडेंड की यील्ड जो है आपको तीन दशमलव जीरो दो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। अगर बात करें डेप्ट की तो कंपनी के ऊपर कर्जा भी है, लगभग तेरह हज़ार नौ सौ उनचास करोड़ से ज़्यादा का कर्जा भी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। फिलहाल मैं आपने चार्ट पैटर्न में देखा तो अच्छा खासा मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुका है। वैल्यूएशन चार्ट की बात करें तो उसके अंदर भी हम लोगों को रिकवरी देखने को मिल रही है। पीयर कंपैरिजन में बात करें तो नंबर वन पे ये कंपनी आती है, लगातार अच्छा खासा मोमेंटम हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो पाँच साल के दौरान पॉजिटिव देखने को मिल रही है, तीन साल के दौरान भी पॉजिटिव देखने को मिल रही है, एक साल में थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिला है। प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो पाँच साल के दौरान नुकसान होता हुआ नजर आया, तीन साल में भी गिरावट और एक साल के दौरान भी गिरावट देखने को मिल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो पाँच साल के दौरान लगभग दस परसेंट का उछाल, तीन साल में लगभग दस परसेंट का उछाल, एक साल में लगभग छः परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी आपको देखने को मिली है। आर ओ सी की बात करें तो इसके अंदर भी हम लोगों को पाँच साल, तीन साल और एक साल के दौरान जो है मजबूती ही देखने को मिल रही है। फिलहाल में बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग साठ परसेंट से ज़्यादा की बनती हुई नजर आ रही है। घरेलू निवेशकों की लगभग सत्रह दशमलव आठ आठ परसेंट के आसपास बनती हुई नजर आ रही है। पब्लिक की हिस्सेदारी की बात करें तो लगभग चौदह परसेंट से ज़्यादा की हिस्सेदारी इनकी निकल के आ रही है। एफ I की बात करें तो लगभग सात दशमलव छः दो परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। तो काफ़ी ठीक ठाक प्रॉस्पेक्टस अब तक देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में तो देखिए क्यू थ्री के अंदर किस तरीके का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिला तो काफ़ी उछाल देखने को मिला, लगभग सोलह हज़ार नौ सौ सत्रह करोड़ के आसपास नेट सेल्स के अंदर ग्रोथ देखने को मिली। क्यू टू के अंदर जो है हम लोगों को लगभग तेरह हज़ार करोड़ से ज़्यादा की सेल्स होती हुई नजर आई। तो एक साल पहले चलते हैं किस तरीके का मोमेंटम हमें इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल रहा था। चौबीस हज़ार चार सौ बानवे करोड़ की सेल्स होती हुई नजर आई थी, तो वहाँ से तो अभी फिलहाल में ये हम लोगों को गिरावट ही दिखाता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करते हैं प्रॉफिट के बारे में तो पिछले क्वार्टर से ज़्यादा प्रॉफिट होता हुआ नजर आया है, चार सौ पचानवे करोड़ के मुकाबले दो हज़ार आठ सौ सतहत्तर करोड़ का प्रॉफिट होता हुआ नजर आया है। तो काफ़ी ठीक ठाक जो है फिलहाल में फिगर हम लोगों को देखने को मिल रही है। अब ईयर बाय ईयर आप देखते हैं किस तरीके का जो है हमें चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। मार्च 2020 के अंदर छियानवे हज़ार दो सौ तेरह करोड़ के आसपास आपको नेट सेल्स के अंदर ग्रोथ देखने को मिली। उससे पहले बात करें तो 2019 के अंदर एक लाख नौ हज़ार करोड़ से ज़्यादा की आपको सेल्स देखने को मिल रही है।
तो लगातार जो है अगर ईयर बाय ईयर आप देखेंगे तो आपको ग्रोथ देखने को मिल रही है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिल सकता है। फिलहाल में बात करते हैं तो कंपनी के कॉर्पोरेट एक्शंस के बारे में, डिविडेंड कंपनी कितना कितना प्रोवाइड कराती है। 2020 के अंदर 100% का डिविडेंड डिक्लेयर किया था। 2019 के अंदर तीन बार ये कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर कर चुकी है। 2018 के अंदर भी ये कंपनी हम लोगों को डिविडेंड प्रोवाइड कराती हुई नजर आ रही है। ऑयल इंडिया के शेयर्स की बात करें तो अच्छा खासा मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर भी देखने को मिल रहा है, पॉजिटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है। छह महीने की बात करते हैं लगातार देखें नीचे के लेवल से अच्छी खासी रिकवरी हम लोगों को स्टॉक्स के अंदर देखने को मिल चुकी है। लगभग चालीस परसेंट से ज़्यादा के पॉजिटिव रिटर्न्स आपने स्टॉक से कमाए हैं। लॉन्ग टर्म का प्रोस्पेक्टस किस तरीके का है तो इसके अंदर भी हम लोगों को उसी तरीके की गिरावट देखने को मिली थी। अब फिलहाल में क्या है कि रिकवरी के मूड में स्टॉक्स हम लोगों को लॉन्ग टर्म में दिखाई दे रहा है। दोस्तों फंडामेंटल चेक करते हैं, बारह हज़ार एक सौ तिरासी करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है, जो कि ठीक ठाक वैल्यू कही जा सकती है। अगर बात करें डिविडेंड यील्ड की तो लगभग नौ दशमलव चार तीन परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। डेप्ट की बात करें तो कंपनी पर फिलहाल की डेट में लगभग आठ हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ का कर्ज भी देखने को मिल रहा है। अब आपने चार्ट पैटर्न में देखा अच्छा खासा मोमेंटम आपको वैल्यूएशन चार्ट में भी देखने को मिल रहा है और नॉर्मल चार्ट में भी देखने को मिल रहा है। फिलहाल में बात करें तो दूसरे नंबर पर ये कंपनी आती है। तो सेल्स ग्रोथ के अंदर आपको पाँच साल तीन साल के दौरान जो है ग्रोथ देखने को मिली, एक साल के दौरान जो है थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिला। प्रॉफिट ग्रोथ के अंदर आपको जो है पाँच साल के दौरान और तीन साल के दौरान जो है अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला, एक साल में डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिली है। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो एक साल, तीन साल और पाँच साल के दौरान आपको पॉजिटिव सेंटीमेंट देखने को मिल रहा है। आर ओ सी की बात करें तो उसके दौरान लगभग एक साल, तीन साल और पाँच साल में आपको मजबूती ही देखने को मिली है। फिलहाल में दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देख लेते हैं तो लगभग प्रमोटर्स की हिस्सेदारी छप्पन परसेंट से ज़्यादा की निकल के आ रही है। डी I S लगभग उन्नीस परसेंट से ज़्यादा की स्टेक होल्ड करते हैं। पब्लिक की हिस्सेदारी लगभग सत्रह परसेंट से ज़्यादा है। एफ I S छः परसेंट से ज़्यादा के स्टेक होल्ड करते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट्स देखते हैं किस तरीके के रहे हैं तो क्यू थ्री के अंदर अच्छे खासे नंबर कंपनी के द्वारा पेश किए गए। क्यू टू के दौरान जो है थोड़ी डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिली थी, तो लगातार जो है क्यू टू और क्यू थ्री के अंदर इंप्रूवमेंट हम लोगों को देखने को मिला है। बट क्या है कि अगर थोड़ा सा पीछे चलेंगे तो थोड़ा सा हम लोगों को ये आंकड़ा कम होता हुआ नजर आ रहा है। अब देखते हैं ईयर बाय ईयर जो है किस तरीके से ग्रोथ देखने को मिली है। तो ईयर बाय ईयर आपको लगातार देखिए 2016 से 2017, 2018, 2019, 2020 लगातार जो है आपको अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला है। 2019 के अंदर काफ़ी तगड़ी आपको सेल्स ग्रोथ दे-, देखने को मिल रही थी, बट अभी थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिल सकता है। फिलहाल में दोस्तों बात करते हैं कॉर्पोरेट एक्शंस में जाकर डिविडेंड ये कंपनी हम लोगों को कब कब प्रोवाइड कराया है। तो 2020 के अंदर डिविडेंड दिया था, 2019 में दो बार डिविडेंड डिक्लेयर कर चुकी है और 2018 के अंदर भी दो बार डिविडेंड दे चुकी है। दोस्तों बात करें अगर Gail india के बारे में तो अच्छा खासा मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर हमें लगातार देखने को मिल रहा है। अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखने की कोशिश करेंगे तो स्टॉक्स का फ्यूचर बहुत ही ब्राइट होने वाला है। फिलहाल में नीचे देखने को मिल रहा है, धीरे धीरे कर कर स्टॉक्स के अंदर रिकवरी देखने को मिल रही है। तो अच्छे खासे रिटर्न जो है आपने नीचे के लेवल से अब तक स्टॉक्स के अंदर बना लिए हैं। दोस्तों बात करें अगर गेल कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में तो देखिए सत्तावन हज़ार करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप देखने को मिल रहा है। डिविडेंड यील्ड भी लगभग पाँच परसेंट के आसपास देखने को मिल रही है। डेप्थ कंपनी के ऊपर कर्जा भी है फिलहाल पाँच हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ का।
आपने देखा अच्छा खासा मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर चार्ट पैटर्न में देखने को मिल रहा है। कंपनी की बात करें तो GAIL India नंबर वन पे आती है गैस पाइपलाइन बिछाने के मामले में। तो सेल्स ग्रोथ के अंदर किस तरीके का इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है, पाँच साल में तेजी, तीन साल में तेजी, एक साल के अंदर आपको थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल रही है। प्रॉफिट ग्रोथ जो है देखें तो काफ़ी ज़बरदस्त आपको देखने को मिल रही है, पाँच साल के दौरान, तीन साल के दौरान और एक साल के दौरान। रिटर्न्स की स्थिति भी काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल रही है, लगभग पाँच साल में ग्यारह परसेंट से ज़्यादा का उछाल, तीन साल में मजबूती और एक साल के दौरान भी मजबूती देखने को मिल रही है। आर ओ सी की बात करें तो इसके दौरान इसके अंदर भी जो है आपको मजबूती ही देखने को मिल रही है, तीन साल, पाँच साल और एक साल के दौरान। फिलहाल में दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न्स देखें तो बावन परसेंट की हिस्सेदारी प्रमोटर्स की, छब्बीस परसेंट की डी I S की, एफ I S की सोलह परसेंट से ज़्यादा, पब्लिक की लगभग पाँच परसेंट से ज़्यादा और अदर्स जीरो फिलहाल में दिखाई देते हुए नजर आ रहे हैं। अब बात करते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो अच्छा खासा क्वार्टर रहा था क्यू थ्री का, ग्रोथ देखने को मिली। क्यू टू में लगभग बारह हज़ार सतासी करोड़ के आसपास आपको जो है सेल्स होती हुई नजर आई थी। लगातार जो है अच्छा खासा मोमेंटम आपको स्टॉक्स के अंदर देखने को जरूर मिला है, बट थोड़ा सा क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिसअपॉइंटमेंट आपको देखने को मिल सकता है। बट ईयर बाय ईयर देखिए किस तरीके के चेंजेस हमें कंपनी के अंदर देखने को मिल रहे हैं। दो हज़ार सोलह के अंदर इक्यावन हज़ार सात सौ इक्कीस करोड़ के आसपास आपको नेट सेल्स होती हुई नजर आई थी। उसके बाद में हमें डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिला दो हज़ार सत्रह के अंदर, फिर बढ़ते हुए नजर आई दो हज़ार अठारह के अंदर, दो हज़ार उन्नीस के अंदर और भी आपको प्रोग्रेस देखने को मिली। दो हज़ार बीस में थोड़ा सा आपको देखने को मिल रहा है लगभग इकहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ के आसपास। तो लॉन्ग टर्म का फ्यूचर बहुत ही बेहतरीन दिखाई दे रहा है, जिस तरीके से लगातार हम लोगों को इस स्टॉक्स के अंदर भी उछाल देखने को मिल रहा है। अब बात करते हैं डिविडेंड की स्थिति किस तरीके की है, तो डिविडेंड भी कंपनी हम लोगों को टाइम टू टाइम प्रोवाइड कराती हुई चली आई है। दो हज़ार बीस में डिविडेंड डिक्लेयर कर चुकी है, दो हज़ार उन्नीस में दो बार, दो हज़ार अठारह के अंदर दो बार डिविडेंड दिया है। दोस्तों अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SBCRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much watching.